कि जैसे मोहम्मद बिन तुगलक ने बहुत कुछ इंट्रोड्यूस किया था, दौलताबाद हो या पैसा हो, जो नियत था नियत साफ थे, लैंग्वेज सेम है, यहाँ वहाँ कर दिया, हमारे लिए दिक्कत हो गई, पुलिस के लिए दिक्कत हो गई, जज के लिए दिक्कत हो गई। जो इंफ्रास्ट्रक्चर के इशू है उसको आप एड्रेस नहीं कर रहे हो, आप उसमें एक पैसा नहीं लगाना चाहते कि उसमें पैसा लगाना होगा, कानून पास करना तो मुफ्त है। दिल्ली में एक कंज्यूमर कोर्ट ने कहा जनाब हम काम नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास बाथरूम नहीं है, 75% तो वही रखा है वो ठीक है, जहां अपना दिमाग लगा है वहां ही उन्होंने बंटाधार किया। क्या जल्दबाजी था कि जब 150 सांसद का आपने निलंबित किया था उसी सत्र में आपको इसको पास करना था। मैं इस सरकार को आरोप नहीं लगा रहा हूं, कोई भी सरकार जो आएंगे वो पुलिस रिफॉर्म कभी नहीं करेंगे। लिखना बहुत अच्छा है कि 30 दिन के अंदर होगा, 60 दिन के अंदर होगा, 30 दिन के अंदर जजमेंट करोगे, लेकिन प्रैक्टिकली एवरीवन is aware कि कुछ नहीं होगा। आज के दिन में male rape is not a crime, करेक्ट.
पुरुष पुरुष का रेप करे, उस मामले में आप क्या है? एक तरफ आप कह रहे हैं कि सब बदल दिया, दूसरी तरफ कह रहे हैं कुछ बदला ही नहीं है, कॉस्मेटिक चेंज है।
वकील के ऊपर कोई आफत नहीं पड़ता है।
अच्छा, वकील तो मुकदमा जीतता ही जीतता है।
Now you are getting into trouble if
हम देखते हैं जितना अच्छा वकील है उतनी उसकी महंगी फीस है।
आप तो कानून पे बात करने वाले थे, आप हमारे फीस पे आप आ गए। I am very impressed with your knowledge of legal history.
देश में इस वक्त चर्चा है तीन नए आपराधिक कानूनों की, एक जुलाई से लागू हो गए हैं। बहुत प्रोटेस्ट हो रहा था, लेकिन बावजूद इसके सरकार ने अपने कदम पीछे नहीं हटाए। 2023 के दिसंबर में जब संसद में खूब कोहराम मचा था, तब ये कानून पारित हुए थे और तब से इंतज़ार हो रहा था कि क्या नया होने वाला है, देखेंगे। और आशंका भी यही थी कि प्रोटेस्ट होगा, हुआ भी, मगर 1 जुलाई 2024 जैसा मैंने बताया, तीनों आपराधिक कानून अब लागू हैं। bhartiya nyaya sanhita है अब, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता है अब, भारतीय साक्ष्य अधिनियम है अब। तो पहले हमारे यहाँ थी भारतीय दंड संहिता IPC, दंड प्रक्रिया संहिता CrPC और भारतीय साक्ष्य अधिनियम एविडेंस एक्ट। तो नाम ही नहीं बदले हैं, बहुत कुछ अंदर भी बदल गया है। एक साल पुरानी थी IPC, तो उसे बदला गया ये तर्क देकर कि हम धीरे धीरे अंग्रेज़ों के दौर को ख़त्म कर रहे हैं, उनकी यादों को ख़त्म कर रहे हैं। एक तर्क ये भी है और साथ में कुछ और तर्क भी हैं सरकार के, जिसमें से एक ये भी है कि हम ऐसी कानून व्यवस्था लाना चाहते हैं जो दंड देने पर आधारित ना हो, बल्कि न्याय देने पर आधारित हो। तो बहुत सारे सवाल हैं लोगों के, यूं भी कानून समझना कोई आसान काम तो है नहीं, इसके लिए देश में वकील हैं, वकील खूब पढ़ते लिखते हैं, तो उन्हें हम फीस भी देते हैं, हमारे हिस्से का कानून वो समझें, लेकिन नागरिक होने के नाते हमें पता होना चाहिए कि क्या बदल गया है, पूरा ना सही थोड़ा बहुत तो ज़रूर। तो इस काम के लिए आज हमने न्यौता दिया है। 28 साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट और दिल्ली हाई कोर्ट में संजॉय घोष, सीनियर एडवोकेट हैं, मेरे साथ बैठे हैं। बहुत कीमती है इनका वक्त, निकाल कर लाए हैं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर।
शुक्रिया आपको नितिन, आपने मुझे बुलाया। लेकिन एक ऑब्जेक्शन है मेरा, पहले ही आपने ये गलत बोले हो, क्योंकि हमारे कानून व्यवस्था के अनुसार स्पेशली criminal law में हर व्यक्ति को निःशुल्क वकील का अधिकार है और सिविल लॉ में हर दलित को या हर महिला को या हर गरीब को निःशुल्क लॉयर का, अधिवक्ता का अधिकार है अंडर लीगल सर्विसेज एक्ट।
हम्म।
तो सब वकील पैसा नहीं लेते। हाँ,
सब वकील पैसा नहीं लेते, बिल्कुल सही बात है। लेकिन सर अब इस पर आऊँ उससे पहले आपने छेड़ दिया तो दुखती रग है ये हर आम आदमी की। हम देखते हैं जितना अच्छा वकील है उतनी उसकी महंगी फीस है। मतलब लोकतंत्र है, हमारे यहाँ इतने गरीब लोग हैं, हर आदमी मुकदमों से जूझ ही रहा, हर दूसरा तीसरा आदमी। तो कुछ तो बार को भी सोचना चाहिए, सरकार सोचे ना सोचे, बार को सोचना चाहिए, जजों को सोचना चाहिए, कुछ व्यवस्था तो उसकी भी होनी चाहिए ना कि वकीलों की फीस पर किसी तरह का कोई कंट्रोल हो।
आप तो आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन पूछ रहे। हाँ, आप तो कानून पे बात करने वाले थे, आप हमारे फीस पे आप आ गए।
आपने मुझे छेड़ दिया शुरू में ही।
<laughs> इसके बारे में तो ये तो बहुत ही कंट्रोवर्शियल है वकीलों के लिए, क्योंकि वकील तो नहीं चाहेंगे कि अपना फीस कम हो, लेकिन आई कैन अप्रिशिएट आप क्या कह रहे हो। आज के दिन में जो हमारे बहुत सारे वकील है, वरिष्ठ अधिवक्ता जो है देश में, एक पाँच मिनट के हियरिंग के लिए करोड़ों लेते हैं। हुँ? और हमारे सिस्टम जो ऐसा है, और आइडियल सिस्टम ऐसा होगा जहां जज अंधा है, कानून अंधा है, लेकिन कानून अंधा नहीं है। कानून के सामने मान लो एक, मैं नाम नहीं लेना चाहता, आप सब जान, नाम जानते हो, एक बड़े वकील जो है खड़ा हो जाते हैं, उसको अदालत सुनते हैं। एक आदिवासी, एक महिला, एक पीड़ित, अगर किसी उसके पास पैसा भी नहीं है, एक गरीब वकील को या उतना फेमस वकील को खड़ा करते हैं, उसको शायद दो मिनट भी कोर्ट नहीं देंगे। तो इसीलिए फॉर एग्जाम्पल आपको ये जो हमारी जो चर्चा है इसको हम ये कानून पे लाते हैं। अब आपको पता होगा इसमें और एक चीज़ उन्होंने ऐड किया है, कम्युनिटी सर्विस करके। तो एक दंड जो है वो है कि आप कम्युनिटी का, कम्युनिटी की हिंदी क्या है,
हम्म बिल्कुल। कम्युनिटी में है कि आप सामुदायिक सेवा करेंगे।
सामुदायिक सेवा करो।
हम्म
तो अब इसमें भी देखो, अगर एक ये पॉर्श कार चलाने वाले एक अमीर आदमी को सोचो, वो अगर कोई कोई गुनाह उनके ऊपर एलिगेशन होते हैं, कोर्ट जाते हैं, मान लो उसके अच्छे वकील है, वो उसको कम्युनिटी सर्विस एक ऐसे लिखो या जाके गुरुद्वारा में जाके पैसा दे के सेवा कर दो, वो कर देंगे। और जो गरीब है, जो अच्छा वकील नहीं कर पाएगा, वो कम्युनिटी सर्विस उसको ना मिले, वो जेल के अंदर रहेगा। क्योंकि ये कम्युनिटी सर्विस का भी गाइडलाइन नहीं कहा कि क्या किस तरीके का होगा, किस परिस्थिति में होगा, लेकिन इसमें डाल दिया है। जो जो ऑफेंस सीरियस नहीं है उसमें, जैसे डेफेमेशन वगैरह में, मानहानि में, अब ये जो न्याय संहिता है इसमें कम्युनिटी सर्विस भी एक ऑप्शन है।
हम्म हम्म।
हालांकि अच्छा है, लेकिन प्रॉब्लम है कि जैसा आपने कहा सिस्टम हमें देखो एक तो आइडियल है, लेकिन हमें रियलिटी जो है कानूनी व्यवस्था का जो सिस्टम है, रियलिटी चेक भी होना चाहिए। आइडियल तो पेपर में सब कुछ आइडियल हो सकता है। आपको पता है कि यूपीए सरकार,
मैं बोल ही रहा हूँ, पेपर पर निःशुल्क वकील मिल रहा है।
touche, you got back to me.
लेकिन
Correct, you right. I I मुझे पता है कि आज के दिन में वो बेचारे निःशुल्क वकील जो मिलते हैं बोलते कि माफ़ करो भैया, मुझे ये वकील मत चाहिए, मैं खुद पैसा दे के अच्छा वकील ले लूंगा।
उसे इसलिए लोग सरकारी डॉक्टर के पास जाने से बेहतर समझते हैं कि यार प्राइवेट वाले के पास चले जाओ, या फिर ये सरकारी डॉक्टर जो यहाँ बैठा है ना, जब ये प्राइवेट वाले में बैठेगा <laughs> वहाँ जाऊँगा,
I understand that what you are saying, absolutely. वो तो है, वो तो है। बहुत सारे दिल्ली में तो थोड़ा इंप्रूवमेंट हुआ था, लेकिन बहुत सारे केसेस में सरकारी स्कूल के में वो टीचर जाके प्राइवेट ट्यूशन देते हैं, हालांकि प्राइवेट ट्यूशन बना हुआ है,
पर वहाँ वो अच्छा पढ़ाते हैं और लोग जाते हैं।
अच्छा पढ़ाते हैं एकदम एकदम।
वकील के मामले में भी ऐसा ही हो रहा है।
तो लेकिन एक चीज़ तो है ना कि अगर आप कानून बना रहे हो, आइडियल तो देखो, लेकिन हमारे जो रियलिटी जो है वो भी आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते हो। आज के दिन में अगर आप देखोगे कि हमारे justice system, criminal justice system is croaking. कितने सारे लोग, आप आप हैरान हो गए जान के कि कितने सारे केसेस में बेल होने के बाद भी कितने अक्यूज्ड जेल के अंदर है, क्योंकि उनको पता भी नहीं कि क्या करना है या उनके बेल पोस्ट करने का पैसा भी नहीं है। तो ये आपका क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है।
मुझे थोड़ा सा शुरू से शुरू करना चाहिए था, अब करता हूँ।
जी
ये बताइए कि नया कानून तो आ गया है, लागू भी हो ही गया है।
जी,
अब मैं देख रहा हूँ खूब खबरें आ रही हैं कि बवाल है, वकील मान नहीं रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं। हालांकि उन्हें समझाया बुझाया जा रहा है कि प्रोटेस्ट मत कीजिए, आप अपनी आपत्तियां दे दीजिए। क्या अच्छा है और क्या बुरा, थोड़ा ये समझाइए आपकी नज़र में इस कानून में।
ठीक है, ठीक है। मैं आपको आपके आम श्रोता या आम दर्शक के नज़रिया से समझाता हूँ। जैसे हम बात कर रहे थे पॉडकास्ट रिकॉर्डिंग के पहले कि जैसे मोहम्मद बिन तुगलक, जब तुगलक ने बहुत कुछ इंट्रोड्यूस किया था, दौलताबाद हो या पैसा हो, जो नियत था, नियत साफ थे। नियत was to do something good, कि इम्प्रूवमेंट के लिए, कि समाज का अच्छा हो, कल्याण हो। तो मैं तो कह, पहले कहूँगा कि 90% ये जो कानून बनाया गया है, सरकार ने बनाया है, इसका नियत अच्छा है, नियत साफ है। 10% जो घपला है उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। अब इसमें 90% नियत जो साफ है उसके बारे में कहता हूँ कि पॉजिटिव भी देखना चाहिए, जो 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 चर्चा है वो सका, सकारात्मक होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए क्रिटिसिज्म। एक तो देखिए, हमारे कानून में बहुत सारे प्रावधान थे जो जिसका कोई सेंस नहीं होता था, और बहुत सारे प्रावधान थे जहां जो जो विक्टिम है उसका कोई वॉइस नहीं होता था। तो इसमें बहुत सारे प्रोविजंस किया गया है, जैसे विक्टिम को राइट है to get a copy of the FIR, victim को राइट है to be heard at every stage, victim को राइट है अपील में जाने का, जजमेंट लेके अपील जाने का। बहुत सारे प्रोविजंस ऐसा किया गया है। बहुत सारे प्रोविजंस अक्यूज के लिए भी किया गया है। जैसे पहले अक्यूज्ड आपको जब अक्यूज बनाया जाता था, आरोपी बनाया जाता था, आपके खिलाफ केस दर्ज हो गए, कॉग्निसेंस हो गए, आपको पता भी नहीं। आज ये जो संशोधन किया गया इसमें अक्यूज्ड को राइट है to be heard before it is taken, before cognizance is taken. मतलब अगर आपके खिलाफ कोई जाके कोर्ट में जाके आपके खिलाफ आपके पीठ पीछे कोई आरोप डालते हैं, उसमें प्रतिक्रिया करने, प्रोसीजर करने के पहले अदालत आपको नोटिस देंगे, आपको सुनेंगे, आपका सुनवाई होगा। अब देखिए हर हर चीज़ का उल्टा तर्क हो सकता है, इसमें डिले भी हो सकता है। जैसे एक चीज़ उन्होंने कहा है कि एफआईआर, सुप्रीम कोर्ट का आपको जजमेंट पता है ललिता कुमारी, जहां कहता है कि एफआईआर दर्ज करना पुलिस का जिम्मेवारी है। हालांकि एक्सेप्शन है जो जो घरेलू हिंसा है, घरेलू विवाद है, फोर नाइन्टी एट ए वगैरह में, ओल्ड IPC में वो बोलते थे कि पहले रिकन्सिलिएशन होगा। तो अब इन्होंने जो नया जो कानून बना है उसमें उन्होंने ये कह दिया है कि पुलिस के डिस्क्रिप्शन पे होगा कि वो एफआईआर रजिस्टर करेगा कि नहीं। तो पुलिस कह सकते हैं कि नहीं, हम एफआईआर रजिस्टर नहीं करेंगे जी, हम प्रिलिमिनरी इंक्वायरी करेंगे।
हम्म।
अब आप देखिए एक तरीके से अच्छा है कि सीधा एफआईआर नहीं हो रहे, सीधा हैरासमेंट नहीं हो रहे, लेकिन ये डिस्क्रिप्शन किसके हाथ जा रहे? पुलिस के हाथ जा रहे। तो मान लो मैं जाके शिकायत करता हूँ कि आज के दिन का मंत्री, जो किसी सरकार का केंद्र हो या राज्य का मंत्री, मेरे ऊपर यौन पीड़न किया है, कोई महिला जाके ऐसा आरोप लगाते हैं, तो आपको लगता है कि उसमें एफआईआर रजिस्टर हो जाएगा? तो हर चीज़ का, क्योंकि ये चीज़, ये criminal law ऐसा है, सिस्टम है या ऐसा चीज़ है जिसमें एक हर मुद्दे का दो पहलू हो सकता है। तो इसीलिए जब आप संशोधन कर रहे हो, it is not without reason that ये जो लॉज है ये एटीन एटीज़ से आज तक सर्वाइव किया है। और सिर्फ इंडिया में नहीं, आप देखो सिंगापुर में देखो, पाकिस्तान में देखो, आप आपके श्रोता को जान के हैरानी होगा, they will be amused to know that the Indian Penal Code and the Pakistan Penal Code and the Bangladesh Penal Code till 1st July was the same.
Same.
Was the same. The name, only the name was changed.
Yes.
The same thing is with Malaysia, the same thing is with Singapore, Mauritius. Evidence Act जो है, साक्ष्य अधिनियम, ये साक्ष्य अधिनियम का भी चेंज तो कॉस्मेटिक है।
साक्ष्य अधिनियम,
ये तो वो, वो हम दो कर रहे थे, तीन भी कर दे तो तीन भी कर दिया उन्होंने, क्योंकि ये जो चेंज किया है साक्ष्य अधिनियम में वो तो एक संशोधन करके कर सकता था, वो भी चेंजेस किया, अच्छा किया है उन्होंने। इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस वगैरह जो है उसको भी दर्जा दिया है कि उसको, उसको माना जाएगा। But again as I said, आप जैसे का, आपके इंट्रोडक्टरी कमेंट्स में जैसा आपने कहा कि 70 to 80 percent is just the same old wine in new bottle. वो जो पहले था, जैसे आप थ्री फोर ट्वेंटी होते थे, आप फोर ट्वेंटी अब हो गए, तीन सौ अठारह बन गए। तो लैंग्वेज सेम है, यहाँ वहाँ कर दिया, हमारे लिए दिक्कत हो गई, पुलिस के लिए दिक्कत हो गई, जज के लिए दिक्कत हो गई कि हमें अब फिर से लर्न करना होगा। अब तो हमारे ऐसा आता था four fifteen, three twenty eight, four ninety nine, three nought two, अब सब चेंज हो गया है।
लेकिन जो विधि का इतिहास है, कानून का इतिहास है, वो ये कहता है कि धीरे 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 करके कानून बनता है, कुछ फ्लॉज होते हैं उनको दूर किया जाता है, सुधरता है, कभी कड़ा होता है, कभी उदार होता है।
जी।
तो एक लंबा दौर था जिसमें बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ हुई ही नहीं कानूनों से।
एकदम।
अब जब ये हुआ या कभी भी होता तो थोड़ा बहुत अनकंफर्टेबल तो होना ही था वकीलों को, जजों को, पुलिस वालों को। तो क्या कि केवल असहजता है जिसके चलते वो विरोध कर रहे हैं?
नहीं देखिए, आप जो कह रहे हो उसमें तो थोड़ा बहुत सच भी है कि any change can't be comfortable and just because it is not comfortable it should not be we should not have change. But इसमें मैं दो चीज़ कहना चाहता हूँ। एक भी change for the changes sake भी नहीं होना चाहिए कि मुझे बदलना है इसलिए मैं बदल रहा हूँ, एक तो वो है। दूसरा, आप देखो इसमें आप क्या कर रहे हो, आप क्या क्या प्रोविजंस इसमें डाल रहे हो। आपने कहा कि राजद्रोह चला गया है, लेकिन आप देश बैक डोर से आपने देशद्रोह लाया और इतना वाइडली आपने उसको उस, उसको डिफाइन किया है कि कोई भी कुछ भी कहे उसमें आ जाएंगे अंदर।
अब आरोप यह है कि वो राजद्रोह से भी ज़्यादा सख्त हो गया है।
एकदम एकदम। तो ये जो मैं तो यही कह रहा हूँ कि इन लाइटर वेन में कह रहा था कि देखो भैया 75% तो वही रखा है, वो ठीक है, जहां अपना दिमाग लगा है वहां ही उन्होंने बंटाधार किया है।
वकीलों को और क्या आपत्ति है इन नए कानूनों पर?
नहीं देखिए, पहले तो 90% तो वकील को फ्रैंकली पता भी नहीं कि क्या क्या चीज़ हो, हुआ है। और एक चीज़ भी है कि देखो वकील ऐसा नहीं कि वकील कानून लेकर बैठ जाते पढ़ने के लिए। वकील के पास जब केस आते हैं, उस केस में जब लागू करना होते, इंप्लीमेंट करना होते, तभी वो कानून देखते हैं। हम जैसे अनफॉर्चुनेट है, आपने बुला लिया तो मुझे पढ़ना हुआ। इसमें बहुत सारे बहुत सारे इश्यूज हैं। जैसे अब देखिए हैंडकफ, हैंड कफिंग, उसके ऊपर जज, हथकड़ी लगाना, उसके ऊपर जजमेंट्स था, ये ये ह्यूमन राइट्स के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट था, हाई कोर्ट्स का जजमेंट था, अब इन्होंने हैंड कफिंग परमिट कर दिया है।
हम्म, हथकड़ियाँ। अच्छा, अनिवार्य हो गई है।
हाँ, अनिवार्य नहीं, डिस्क्रिप्शन ऑफ पुलिस, सब कुछ तो पुलिस का डिस्क्रिप्शन में है, पुलिस का डिस्क्रिप्शन करना है।
अच्छा, पुलिस जाने करना है कि नहीं करना।
आपको मैं दो चीज का एग्जाम्पल देता हूं जो बहुत ही अच्छा लगता है, मतलब फर्स्ट ग्लांस में आपको लगेगा कि बहुत अच्छा किया है, लेकिन उसका कॉन्सिक्वेंस क्या है मैं आपको बताता हूँ। मैं दो चीज़, एक आपको मैं सब्सटैंटिव criminal law जो हम कहते हैं, मतलब uh, जो पीनल कोड था आज के अब bhartiya nyaya sanhita है उससे दे रहा हूँ, और एक मैं आपको प्रोसीजर से दे रहा हूँ। तो पहले मैं आपको प्रोसीजर से देता हूँ। इन्होंने बोल दिया है, अब टाइमलाइन लगा दिया है उन्होंने कि साठ दिन के अंदर आपका डिस्चार्ज एप्लीकेशन सुनवाई होगा, तीस दिन के अंदर जजमेंट देना होगा, साठ दिन के अंदर चार्जशीट फ्रेम करना होगा। हमारे अगर कोई इतिहास देखेंगे ऐसे बहुत कोई एडजर्नमेंट नहीं हो सकता है, वो एडजर्नमेंट के ऊपर भी अब देखिए कोई नहीं कह सकता है, हम वकील तो बदनाम है, वो दामिनी मूवी तारीख तारीख तारीख, लेकिन बहुत सारे जो इसके पहले लॉज आए, सीपीसी अमेंडमेंट हुआ है, कमर्शियल कोर्ट्स एक्ट आए हैं, उसमें भी ये जो एक्सपेरिमेंट है एडजर्नमेंट का कंट्रोल करने का, वो भी फेल हुआ है। अब पॉइंट है कि आप पहले ये देखो कि ये कल्चर क्यों है और ये कल्चर ऑफ एडजर्नमेंट क्यों है। इसमें क्या वकील सिर्फ जिम्मेवार है या हमारे जो जुडिशियल सिस्टम है जहां आप बैठे हो, एक तरफ तो आपने फटाक से ला तीन तीन कानून लाया और जहां जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स है, सुप्रीम कोर्ट बार बार बोल रहे कि आप एक्सपेडाइट करो, एक्सपेडाइट करो, आप बैठे हो नाम दबा के। आज आपको पता होगा, आज ही झारखंड का चीफ जस्टिस नियुक्त हुआ है, बेचारे का सोलह दिन है क्योंकि छः महीने पहले कोलिजियम ने रिकमेंड किया था, आप बैठ गए उसके ऊपर। अभी एडजर्नमेंट क्यों होता है? अगर एक हाई कोर्ट में या निचली अदालत में आप थर्टी परसेंट जजेस का नियुक्ति जो है फिल अप नहीं करते हो तो केस पेंडिंग होगा कि नहीं? आपने ट्रिब्यूनल्स बना दिया, डीआरटी ट्रिब्यूनल, ये ट्रिब्यूनल, फलाना ट्रिब्यूनल, उस ट्रिब्यूनल में आप अपॉइंट ही नहीं करते हो ऑफिसर्स को, केस पेंडिंग होता है, सिर्फ तारीख पे तारीख लगता है। तो और उस उसको जो इंफ्रास्ट्रक्चर के इशू है उसको आप एड्रेस नहीं कर रहे हो, आप उसमें एक पैसा नहीं लगाना चाहते कि उसमें पैसा लगाना होगा, कानून पास करना तो मुफ्त है, उसमें जो लिखना है। और मैं इस सरकार के लिए नहीं कह रहा हूँ, इसके पहले का सरकार भी ऐस, ऐसा ही किया है। अगर आप देखोगे, मैं देखिए हम तो पॉलिटिशियन नहीं, हम राज, राजनीति में इस जैसे कहते हैं ना, इस हमाम में सब नंगे हैं। आपको याद होगा इसके पहले यूपीए सरकार ने अनौत वो जो लाया था वो सोशल नहीं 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 मैं कुछ और बोल रहा हूँ, वो जो राइट टू फूड लाए थे, सोशल सोशल सिक्योरिटी एक्ट लाए थे, सोशल सिक्योरिटी एक्ट में कुछ हुआ?
यूएपीए? अच्छा नहीं, हाँ हाँ, अच्छा,
कुछ नहीं हुआ। 2008 में जब वो एक्ट आया, 2007-8 से आज 2024 है, वो एक्ट नियुक्त नहीं हुआ। अगर वो एक्ट पढ़ोगे आपको लगेगा क्या क्या चीज़ दे दिया है। और उसी एक्ट से उठा के इस सरकार ने 2020 में हमारा जो श्रम कोड जो बनाया उन्होंने, उसमें वो उन्होंने उसको उसको भी डाला है। लेकिन कम से कम उनको इतना तो समझ आ गया है कि इंफ्रास्ट्रक्चर के बिना वो एक्ट लागू नहीं हो सकता है। इसलिए 2020 से लेकर आज तक मोदी जी ने उस एक्ट, वो जो कोड बनाए, चार कोड बनाए, उसको अभी तक वो प्रमलगेट नहीं किया है।
तो आप ये कह रहे हैं कि नए कानून हम ले आए, लेकिन इन्हें लागू करने के लिए जो हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए वो है नहीं।
इंफ्रास्ट्रक्चर एकदम नहीं है।
ऊपर से आपने डेडलाइंस लगा दी हैं, भाई तीस दिन में कर दो, चालीस दिन में कर दो, पचास दिन में कर दो।
बिल्कुल
लेकिन पहले भी जो देरी हो रही थी वो इसलिए नहीं हो रही थी कि लोग लेजी थे, बल्कि वो जिन कारणों के चलते हो रही थी वो कारण अभी भी एग्जिस्ट करते हैं।
बिल्कुल। मैं तो ये तो मैंने आपको एक सब्सटैंटिव के, अब मैं, मैंने मैंने आपको वादा किया था कि मैं ये सब्सटैंटिव में जाऊंगा, ये तो प्रोसीजर का था। अब मैं आपको सब्सटैंटिव देता हूँ। अब इन्होंने न्याय संहिता में मिनिमम न्यूनतम दंड का कॉन्सेप्ट जो है उन्होंने इंट्रोड्यूस किया है।
हम्म।
अब आप देखिए न्यूनतम दंड दिया है उन्होंने 20 साल का चाइल्ड रेप के लिए हम्म, और गैंग रेप के लिए उन्होंने न्यूनतम दंड शायद 10 साल दिया है या सात से दस साल दिया है हिट एंड रन के लिए।
हम्म। हम्म।
अब मैं आपको बता दूं, हिट एंड रन एक लीजिए, हिट एंड रन क्या होता है, जो जैसे रास्ते में जा रहे हो गाड़ी आके आपको मार के भाग गए।
हम्म।
हम्म?
हम्म हम्म।
आपको पता है कि हिंदुस्तान का, दिल्ली का सबसे मशहूर हिट एंड रन केस, आप तो यंग यंग हो, आ, हम बुढ़े हैं, हमें याद है, हिंदू दिल्ली का सबसे मशहूर हिट एंड रन केस में बस वैन बन गया, आपको पता है? जो लोधी रोड में जो इंसिडेंट हुआ था बहुत साल पहले 1997 1998 में, he was the son of a very famous person, that BMW जो एक्सीडेंट हुआ था हिट एंड रन, उसमें एविडेंस में वो हिट एंड रन बन गए वैन।
ओके। हम्म। वैन बना दी।
जो आदमी गवाह था वो आके गवाह देके नहीं ना, वो तो वैन, वो तो बीएमडब्ल्यू नहीं था, तो वैन था।
हम्म।
तो हिट एंड रन में पहले तो बहुत मुश्किल होता है डायरेक्ट एविडेंस के लिए, सीधा जो गवाह, क्योंकि चश्मदीद चश्मदीद कोई है नहीं, डायरेक्ट एविडेंस कोई है नहीं। आजकल तो हालांकि बहुत कैमराज है, थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट है, फिर भी सब जगह तो सीसीटीवी है नहीं।
सीसीटीवी वगैरह है।
अब ऐसे केस में आप सर्कमस्टेंशियल एविडेंस से प्रूव करोगे, ठीक है, डायरेक्ट एविडेंस से नहीं।
नहीं होता।
Same thing with rape. Rape मतलब जो भर्त्सना जो है, वो जो किसी का बलात्कार जो है वो पब्लिकली नहीं होता है, सामूहिक बलात्कार भी पब्लिकली शायद ना हो, तो उसमें गवाह मिलना, डायरेक्ट एविडेंस मिलना बहुत मुश्किल होगा, सीसीटीवी भी शायद ना हो।
हम्म। हम्म। मुश्किल। पीड़ित ही गवाह उसमें।
तो इस परिस्थिति में पूरा विश्व में आप पूछ लो, किसी भी क्रिमिनोलॉजी एक्सपर्ट से पूछ लो कि जब आप जज के हाथ से डिस्क्रिशन ले लेते हो, छीन लेते हो, जज को अगर लगता है कि चल ये बदमाश तो किया है, चलो मैं इसको गिल्टी करके कुछ सजा दे देता हूं, मैं इसको गिल्टी करके इसको चलो चार साल दे देता हूं, हाँ, क्योंकि मेरे मेरे डिस्क्रिशन में है, मैं इसको चार दूं, तीन दूं, छह दूं, मेरे डिस्क्रिशन में है, मैं दे देता हूं।
हम्म हम्म।
लेकिन अगर आप बोल देते हो कि देख तेरे हाथ में कुछ है नहीं, न्यूनतम तुझे बीस साल देना ही होगा या न्यूनतम तुम्हें दस साल देने होगा, world wide minimum mandatory punishment has led to lesser conviction rate.
उतना देना।
क्योंकि जज फिर बोलते भैया देखो मुझे तो थोड़ा सा डाउट है, लेकिन अगर मैं बोल दूं कि हाँ गिल्टी है तो फिर मुझे पॉक्सो में इन्होंने ये किया है, ये चैलेंज है अभी पॉक्सो में, वो पूरा अब IPC में मतलब ये जो दंड नया इसमें डाल दिया उन्होंने। And as I said publicly तो बहुत अच्छा लगता है, आपको पता है जब निर्भया हुआ था वो बोलता है डेथ सेंटेंस मैंडेटरी करो, रेप के लिए मैंडेटरी करो, लेकिन दैट स्वाति मालीवाल जो दिल्ली महिला हो क्या वो भी बोल रहा था मैंडेटरी करो, एनसीडब्ल्यू ने भी कहा, लेकिन वर्ल्ड वाइड मैंडेटरी सेंटेंस से कभी कन्विक्शन नहीं हुआ है। और आपके श्रोता को पता है कि हमारे हमारे कानून व्यवस्था जो है, जो सिस्टम जो है, अब इन्होंने कहा है कि इन्होंने डीकोलोनाइजेशन किया, लेकिन डीकोलोनाइजेशन नहीं कर पाया। हमारे सिस्टम का पहला कॉलोनाइ कॉलोनाइजेशन सिस्टम का पहला रूल था कि 99 गुनेगार को तू सजा से माफ कर दे, लेकिन एक बेगुनेगार सजा नहीं होना चाहिए। और वो सिस्टम, वो प्रिंसिपल अभी भी हमारा चल रहा है। तो हमारा एक्विटल एक्विटल रेट क्या है? ओवर 90 परसेंट एक्विटल रेट है। अब आप जब मिनिमम मैंडेटरी सेंटेंस डाल रहे हो तो आप देख लो 100 परसेंट एक्विटल होगा।
आप ये कह रहे हैं कि जज को अगर पहले संशय रहता था, है या नहीं, तो भी वो थोड़ी सज़ा दे देता था, लेकिन अब कम से कम अगर 10 या 20 साल आप रखोगे तो जहां संशय होगा तो वो कहेगा इससे तो इसे छोड़ ही दो, ज़्यादा देने से तो यही बेहतर है।
बिल्कुल। और सिर्फ यहाँ का एक्सपीरियंस नहीं है, ये वर्ल्ड वाइड जुडिशियल फिनोमेना है।
अच्छा, पुलिस को लेकर बहुत सवाल हैं इसमें। पुलिस की ताकत बहुत बढ़ा दी ये कहा जा रहा है, और एक तरफ आप जब ये कहते हो कि हम डीकोलोनाइज कर रहे हैं कानूनों को, तो तब भी यही कहा जाता था कि ये तो पुलिस राज है, पुलिसिया राज है, क्योंकि जो कानून बना था वो तो इसलिए बना था क्योंकि हिंदुस्तानियों को प्रताड़ित किया जाए या उन्हें कंट्रोल किया जाए तो पुलिस को ताकत दो। अभी जो ये नए कानून आए उसमें भी यही आरोप है कि भले आपने हिंदी में लिख दिए हो या इनका हिंदी नामकरण कर दिया हो, लेकिन ताकत तो पुलिस की बढ़ गई है। क्या वाकई बढ़ गई है? हमें नहीं पता, आपने पढ़ा हो तो बताइए।
तो देखिए, मैं तो आपके पॉडकास्ट रिकॉर्ड करने के पहले मैंने आप, आपको एक इंग्लिश फ्रेज बताया, उसका हिंदी अनुवाद आप कर दीजिए, क्योंकि मेरा हिंदी, जैसे मैंने आपको कहा, लगान का हिंदी है। तो एलिफेंट इन द रूम, उसका मतलब क्या हिंदी में आप बताओ आपके श्रोता को।
उसका तो यही मतलब है कि मुख्य मुद्दा ही है।
तो मुख्य मुद्दा क्या है? मुख्य एलिफेंट इन द रूम है पुलिस रिफॉर्म। और मैं इस सरकार को आरोप नहीं लगा रहा हूं, अब मैं आपको लिख के देता हूं, कोई भी सरकार जो आएंगे वो कोई भी सरकार जो आएंगे वो पुलिस रिफॉर्म कभी नहीं करेंगे।
हम्म।
क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि ये सरकार पुलिस विपक्ष के ऊपर इस्तेमाल करते हैं, वो जब सत्तारूढ़ होंगे वो उसी सरकार जो थे उनके ऊपर वो इस्तेमाल करेंगे, सब पुलिस को यूज करेंगे।
सब पुलिस का यूज कर रहे हैं।
आप देखो, यही आरोप है, केजरीवाल यहाँ कहते थे, अब पंजाब में उनका उनके ऊपर वही आरोप कर रहे हैं कि उनका पुलिस यूज कर रहे हैं। तो मेन चीज़ है कि अगर सच में this government was committed to reform of criminal justice, तो उनको police reform side by side करना था और पुलिस को इंसुलेट करना था, उनको उनको विपरीत कर दिया। दिल्ली में जहां चुनी हुई सरकार पब्लिक प्रोसिक्यूटर अपॉइंट करते थे, इस नया कानून में तो उनसे हक ले लिया उन्होंने। अब अब दिल्ली पुलिस में नहीं, मोटा भाई पुलिस चुनेंगे, मोटा भाई प्रोसिक्यूटर भी चुनेंगे।
अब सरकार सरकारी वकील नहीं चुनेगी।
तो ये जो है पुलिस रिफॉर्म, पुलिस रिफॉर्म का बहुत सारे एस्पेक्ट्स है। Police is overworked, underpaid, under appreciated and constantly bullied by the political executive. इसको आप हिंदी में अनुवाद कर दीजिए, सबको समझ आ गया है।
नहीं समझ गए, इतना तो सब समझते हैं। नब्बे दिनों की रिमांड का क्या मामला है जो पंद्रह दिनों से बढ़ा दी है?
इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है। देखिए, माननीय गृह मंत्री ने इसका क्लैरिफिकेशन भी दिया है, मोटा भाई जी, कि ये पंद्रह दिन ही है। इन्होंने सिर्फ ये कहा है कि अगर ऑफेंस जो है, अगर वो दस साल का सज़ा होते हैं तो साठ दिन तक रिमांड में पंद्रह दिन वो ले सकते हैं, और अगर उसके ऊपर है तो नब्बे दिन में ले सकते हैं। इसका मतलब ये है कि ये जो है पंद्रह दिन उसको इकट्ठा नहीं लेना है, वो साठ दिन में दो दो पाँच पाँच दिन करके टोटल पंद्रह दिन का ले सकते हैं, साठ दिन में या नब्बे दिन।
हम्म तो उस तरह हम्म
ये इसको इन्होंने उनका जस्टिफिकेशन क्या है पहले ये समझ लीजिए।
हम्म
उनका जस्टिफिकेशन ये है कि कभी कभार इन्वेस्टिगेशन इतना कॉम्प्लिकेटेड है तो तुरंत पहले ही पंद्रह दिन में रिमांड करके वो खत्म नहीं कर सकते, तो इसलिए ये उनको छूट दिया जा रहा है कि कभी भी किसी भी स्टेज में वो फिर से रिमांड लेके नब्बे दिन तक इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं।
हम्म हम्म। अब जैसे कुछ लोगों का कहना है कि आपने नब्बे दिन तो दे दिया, इससे चार्जशीट दाखिल करने में देरी होगी क्या?
देखिए, इसमें इन्होंने बहुत सारे, जैसे मैंने आपको कह रहा कह रहा था कि उन्होंने बहुत सारे प्रावधान इसमें डाला है। चार्जशीट कब तक डालना है उसमें, हालांकि चार्जशीट के ऊपर उन्होंने एग्जैक्टली उन्होंने कोई अनुशासन नहीं डाला है, लेकिन चार्जशीट फाइल करने के बाद 60 डेज के अंदर चार्ज फ्रेम करने का उन्होंने प्रावधान किया है। अब ये चार्जशीट कब फाइल होगा, आप देखिए हमारे दिल्ली में जो लिकर केस चल रहा है, शराब घोटाला केस, उसमें तो चार्जशीट के चार्जशीट कंप्लेंट पे कंप्लेंट उन्होंने डाले जा रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
बहुत बहुत सारे केसेस में सालों से चार्जशीट चलते हैं। अब अब let us take this शराब घोटाला केस एज एन एग्जाम्पल, जहां तीस हजार से ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स है, तीन सौ विटनेसेस है, विटनेस स्टेटमेंट्स है, जहां ट्वेंटी फाइव एक्यूज्ड है। अब इस कानून में तीस दिन के अंदर, साठ दिन के अंदर चार्ज फ्रेम करना है, आप सोचो। और उसमें साठ दिन के अंदर डिस्चार्ज एप्लीकेशन भी है। आपके श्रोता को समझना है कि चार्ज प्रोसीजर क्या होता है। इन्वेस्टिगेशन होते हैं, इन्वेस्टिगेशन के बाद एक चार्ज शीट फाइल होते हैं, ये आरोप पत्र आरोप पत्र दर्ज होते हैं।
आरोप पत्र।
अब आरोप पत्र जब दर्ज होते हैं, जो आरोपी है उनका हक है, उनका अधिकार है कि वो वहां एक प्रोटेस्ट पिटिशन, डिस्चार्ज पिटिशन डाल सकते हैं कि कोर्ट को कहे कि जनाब इसमें कोई केस मेरे खिलाफ नहीं बनते, आप मुझे बरी कर दीजिए, आप मुझे डिस्चार्ज कर दीजिए। Home Minister was also discharged in the in that uh, case, in that Gujarat riots case, through a discharge route.
Hmm hmm.
By दूसरा, मान लो मैं नितिन के खिलाफ दो क्रिमिनल ऑफेंस के बारे में कंप्लेन किया है, एक्स और वाई, और पुलिस चार्ज चार्ज सिर्फ वाई का करते हैं, मैं उसमें प्रोटेस्ट पिटिशन डाल सकता हूँ कि नहीं एक्स को भी डालो। तो इतने सारे प्रोटेस्ट पिटिशन सुनो, चार्ज फ्रेम करो, सब कुछ आपको आपने बोल दिया कि सिक्सटी डेज के अंदर करो, और उसके बाद शराब घोटाला का केस लिखो, इस सब के बाद जजमेंट आपको तीस दिन के अंदर देना होगा। तो ये सब डेड, ये तो बहुत अच्छा लगता है किताब में, जैसे आपने कहा लिखना बहुत अच्छा है कि तीस दिन के अंदर होगा, साठ दिन के अंदर होगा, तीस दिन के अंदर जजमेंट करोगे, लेकिन प्रैक्टिकली एवरीवन is aware कि कुछ नहीं होगा।
अच्छा, एक जुलाई से लागू हो गया कानून, है ना?
जी।
और ऐसे हज़ारों लाखों केस हैं जिनकी सुनवाई पुराने कानून के हिसाब से चल भी रही है।
जी।
तो अभी क्या स्थिति बनेगी? कितने साल तक पुराने कानून के हिसाब से चलेगा? कौन से नए कानून के हिसाब चलेंगे? वकीलों के लिए, इन सब के लिए तो बड़ी दुविधा होगी, जजों के लिए बड़ी दुविधा होगी।
मैं तो मेरे जूनियर्स को बहुत अच्छा एक इंटरेस्टिंग मूट कोर्ट प्रॉब्लम मैंने दिया।
हाँ।
मैंने कहा कि चलो नितिन और मेरा झगड़ा होता है, आप और मेरा झगड़ा होता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
कहाँ झगड़ा होता है? दिल्ली और नोएडा के बॉर्डर में झगड़ा होता है।
हम्म हम्म हम्म।
कितने बजे झगड़ा होता है? इलेवन फिफ्टी को झगड़ा होता है या मानो इलेवन थर्टी को झगड़ा होता है। कब होते हैं? थर्टी जून को होते हैं, रात को।
हम्म।
उसके बाद नितिन जाके, वो बड़े पत्रकार है, नोएडा में उसका बहुत इन्फ्लुएंस है, वो जाके तुरंत थर्टी जून को ही लगा देते पुलिस एफआईआर।
हम्म। हम्म हम्म एफ I R कर दी। हम्म।
और बेचारे संजय घोष, छोटे मोटे आम आदमी, वो क्या करे?
हम्म।
वो वो जब तक वो जाके रजिस्टर करवा पाए, अब आप तो इसमें तो और भी नहीं कर पाए क्योंकि राइट नहीं है, एफआईआर का यही नहीं है, उसका एक जुलाई लगता है।
एक जुलाई लग गई।
अब बताओ कौन सा कौन सा कानून लगेगा?
किस हिसाब से सुनवाई होगी?
तो तो answer to to to
वैसे मेरे वाले से होगी। मेरे वाले से होगी।
to answer to to answer your question, ये तो ये तो टेन ईयर या ट्वेंटी ईयर प्लान है।
हम्म।
जैसे आपको समझना है कि एक केस आरोप से लेके सुप्रीम कोर्ट का फैसला तक, और उसके बाद मान लो अगर मृत्युदंड होते हैं, अब उसमें भी अब टाइमलाइन आया है इसमें इंटरेस्टिंगली, हाँ प्रेसिडेंट के ऊपर तो पाबंदी नहीं हो, हो सकता है, लेकिन मृत्युदंड का प्रोविजन में भी अब आ गया कि तीस दिन के अंदर ये करना है वो करना है। आपको पता है कि इस ये जो मर्सी अपील जो होते हैं उसमें भी कितने साल लग जाते हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
निर्भय कांड कब हुआ था? दो हज़ार नाइनटीन
चौदह नहीं नहीं पहले हुआ था।
दो हज़ार तेरह में हुआ था, और उनका टू थाउज़ेंड ट्वेंटी एंड एग्जीक्यूशन हुआ।
हाँ बारह तेरह की बात है। अब जाके हुआ।
तो देखिए कितना, और ये भी तो फास्ट ट्रैक केस है, तो आप सोचो स्लो ट्रैक केस जो है वो तीस साल तक चलता है, बीस साल तक चलता है।
कोरोना के आसपास हुआ था फ़र्स्ट मतलब दो तरह के कानून इस देश में आप ये कह रहे हैं दो ढाई दशकों तक चलेंगे।
हाँ,
<laughs> वकीलों की फ़ीस तो
अब आपने तो नजर लगाई दिया, आपका फर्स्ट सैल्वो ही हमारे तीर तो आपने लगाई, शुरू किया तीर लगा के।
नहीं मुश्किल तो है नहीं आपने शुरू किया था वो।
हाँ, हमारा भी पापी पेट है, क्या करें।
मुश्किल तो <laughs> मुश्किल तो जजों के साथ भी रहेगी क्योंकि कौन सा किस हिसाब से कौन सा किस हिसाब से।
बहुत
अच्छा पर ये भारत के मामले में थोड़ा ही होगा। ऐसे तो बहुत सारे देश होंगे जिनके यहाँ पुराने कानून रहे होंगे फिर नए कानून आए होंगे। तो ऐसी कॉम्प्लिकेशंस कोई हम ही लोग देख रहे हैं क्या?
देखिए, ये बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है। मैंने तो इंटरनेशनल स्टडी नहीं किया, लेकिन ये तो हम मांग सकते हैं कि हाँ बहुत सारे जगह में चेंजेस हुआ है, लेकिन ऐसा लॉक स्टॉक एंड बैरल मैं कॉमनवेल्थ कंट्रीज का बारे में कह सकता हूँ कि मेरे अनुसार तो नहीं हुआ है। और जैसे मैंने आपको कहा कि देखिए ये जो एविडेंस एक्ट है, ये लीगल स्कॉलर्स मानते हैं कि ये sir James Fitz James Stephens का जो दिया हुआ एविडेंस एक्ट है, ये इतना ब्यूटीफुल राइटिंग है।
हम्म
मैं उस दिन I think I I tweeted about this, मैंने ये कहा कि अगर आप देखोगे क्रिकेट भी तो कॉलोनियल है, तो हम क्रिकेट का रूल चेंज कर देंगे क्या? क्रिकेट का नाम हम देंगे गोलक दंड, गोलक दंड क्रिया नाम दे देंगे क्योंकि हमें ये नाम अच्छा नहीं लग रहा है। तो change for the sake of change कभी नहीं करना चाहिए। ये जो हमारे जो एविडेंस एक्ट है, इतना सरल भाषा में लिखा गया है, इसके ऊपर इतने सालों का जजमेंट्स है, प्रिवी काउंसिल से लेके मतलब मतलब ब्रिटिश राज में जो वहाँ के जो कोर्ट्स थे उसका जजमेंट्स है इनके इस इस एक्ट के ऊपर। आज़ाद होने के बाद हमारे सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट्स है इसके ऊपर, हर पहलू के ऊपर एक्सप्लेनेशन है और इतना सरल तरीके से लिखा गया है। सब वकील को पता है कि एविडेंस एक्ट में आप देखेंगे ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है। अब आप इसको बदल दिया क्योंकि आपको बदलना है। आपको जो चेंज करना था इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस वगैरह, आप अमेंडमेंट से संशोधन संशोधन करके आप कर सकते थे। पूरा इसका बदलने का और उसका नाम चेंज करके साक्ष्य अधिनियम देना, वो साक्ष्य वो प्रोनाउंस भी नहीं कर पाएगा बेचारे बंगाली तमिल वो लोग क्या करेगा आपने।
हाँ, मतलब मेरा एक सवाल ये भी था कि ट्रांसलेशन की दिक्कत भी पता चल रही है, कर्नाटक ने भी कुछ आपत्ति जताई है, कई कानूनों के नाम अब हिंदी में हैं, गैर हिंदी प्रदेशों में इनसे दिक्कतें आएंगी।
ज़रूर आएंगे। इनफैक्ट जैसे मैंने आपको कहा कि तमिलनाडु में मद्रास हाईकोर्ट में कल एक याचिका दर्ज हुआ है कि ये जो कानून जो है इसका नाम हिंदी में नहीं होना चाहिए, अंग्रेजी में होना चाहिए।
एक तरफ आप कह रहे हैं कि सब बदल दिया, दूसरी तरफ कह रहे हैं कुछ बदला ही नहीं है, कॉस्मेटिक चेंज है।
नहीं देखिए, अगर आपके आपके घर को हम, आप नोएडा में रहते हो, आपके घर को हम ब्रिक बाय ब्रिक शिफ्ट करके दिल्ली में ले जाते हैं, एक तरीके से आप कह सकते हो कि सब बदल दिया, एक तरीके से आप कहते हो कुछ नहीं बदला। तो हमें सेक्शंस फिर से देखना होगा।
एविडेंस एक्ट में क्या क्या बदल गया? अब मतलब उसके लिए सिर्फ खास तौर पे पूछ रहा हूँ, आप कह रहे हैं उसमें सब बदल दिया।
एविडेंस एक्ट, हाँ क्योंकि हाँ एविडेंस एक्ट एविडेंस एक्ट में स्ट्रेंजली और थैंकफुली बहुत कम बदलाव आए हैं।
हाँ,
सबसे कम उन्होंने छेड़छाड़ किया है एविडेंस एक्ट से। उन्होंने सिर्फ दो तीन कॉन्सेप्ट्स चेंज किया है। एक तो उन्होंने कोअर्शन को एक ऐड किया है उसमें, उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस जो है उन्होंने ये ऐड किया है। और एक अच्छा चीज़ क्या है, एक्सपर्ट एविडेंस के ऊपर। पहले एक्सपर्ट एविडेंस जो है, जो गवाह होते थे वो सिर्फ एक दो कारण में आप इंट्रोड्यूस कर सकते थे। अब आप एविडेंस किसी किसी का भी एक्सपर्ट एविडेंस किसी के चीज़ में भी एक्सपर्ट एविडेंस दे सकते
मतलब आप जो कह रहे हैं उससे समझ में ही आ रहा है कि डिजिटल मतलब एक तो ईमेल्स, चैट्स, व्हाट्सएप की और ये जो वेबसाइट्स पर कुछ लिखा है उसे अब एविडेंस माना जाएगा।
सब कुछ अब एडमिसेबल है। हाँ,
पहले उस तरह नहीं मानते थे। और एक्सपर्ट का मतलब आप ये कह रहे हैं, ओके, हम्म हम्म, हाँ हाँ हाँ,
पहले कंफ्यूजन थे, अब वो क्लियर हो गया है। लेकिन और एक चीज़ मैं आपको कहना चाहता हूँ कि सॉरी मैं इंटरप्ट किया आपको, कि एक चीज़ आपको याद रखना चाहिए। जैसे मैंने कहा तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक जो है उनका नियत अच्छा था, but he was far ahead of his time.
हम्म,
आप जैसे यहाँ कह रहे हो कि इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस रिसीट होगा, आप कह रहे हो कि हर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में एक मोबाइल फोरेंसिक वैन होंगे, फोरेंसिक एविडेंस लिया जाएगा। लेकिन आपको पता होगा, आपके श्रोता और दर्शक ने देखा होगा कि मई में या हाँ मई में दिल्ली में, मैं तो झुमरू तलाई का बात नहीं कर रहा हूँ, दिल्ली में एक कंज्यूमर कोर्ट ने कहा जनाब हम काम नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास बाथरूम नहीं है, टॉयलेट शौच करने का जगह नहीं है, हमारा पीने पीने का पानी नहीं है, हमारे पास स्टेनोग्राफर नहीं है, हम क्या क्या काम करेंगे। तो ये बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर आपके पास नहीं है। आप किसी भी प्रैक्टिसिंग वकील से पूछो कि सबसे बड़ी दिक्कत हमारे देश में है फोरेंसिक प्रूफ के लेके, क्योंकि हमारे फोरेंसिक लैब्स बहुत कम है इंडिया में, और बहुत सारे जो एक्सपेंसिव या सोफिस्टिकेटेड फोरेंसिक टेस्ट है वो भी बहुत कम जगह हो सकते हैं।
आरुषि तलवार मर्डर केस में भी आपको याद है कि forensic evidence was very important और उसमें भी बॉचअप हुआ था।
सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था।
पोर्श केस में भी बॉचअप हुआ है एविडेंस एग्जैक्टली तो आप ये जो चेन ऑफ फोरेंसिक एविडेंस को, जो चेन ऑफ कस्टडी को कैसे प्रिवेंट कर रहे हो?
आरोप लगे, बदल दिया, ये हो गया, वो हो गया। हम्म मैंडेटरी होगा फोरेंसिक।
इन्होंने तो कहा है कि इन्होंने टाइम पीरियड दिया है कि within five years to make efforts but जैसे जैसे मैंने
तो ठीक है ना, जो आप इंफ्रास्ट्रक्चर की बात अभी कर रहे थे, मूलभूत संरचना जो है, तो पाँच साल का अगर वक्त है तो हमें आशावादी क्यों नहीं होना चाहिए, ऑप्टिमिस्टिक क्यों नहीं होना चाहिए कि पाँच साल में हम बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर बना लेंगे?
चलो आशावादी चलो।
अब हमारे सामने तय है ना कि पाँच साल में बनाना है, क्या पता अगर ये कानून ना आते तो हम ये करते रहते कि बना लेंगे जब बनाना होगा तो।
क्यों नहीं? You are absolutely you are absolutely right क्योंकि दो तरीके से है।
तो वकील लोग स्वागत क्यों नहीं कर रहे हैं? हम्म
एक तो है कि पहले आप आपके बेटी के लिए एक दूल्हा ले लो, उसके बाद आप बैंड वाला को लो, उसके बाद आप केटरिंग वाला को लो, उसके बाद जहाँ आप बैंक्वेट हॉल है वो कर लो।
हम्म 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 वेन्यू लो। हम्म हम्म।
और दूसरा एक है कि आप पहले ही इनविटेशन कार्ड छपवा लो और बोल दो कि पाँच साल बाद मेरे बेटी का वेडिंग होगा और तब तक हम बेटी का सब कुछ आयोजन इंतजाम कर लेंगे। ये भी अच्छा आइडिया है।
क्या पता बेटे की शादी के लिए तो वेट कर सकते हैं, लेकिन ये जो पुराने कानून है और जो व्यवहारिकता आप शुरू में कह रहे थे, प्रैक्टिकलिटी, उसके लिए क्या ज़रूरी नहीं था कि कभी तो शुरुआत की जाती है?
तो क्यों क्यों वे इस इस इसमें इस आप आप पहले मुझे बताइए इसमें क्या जल्दबाजी था कि जब 150 सांसद का आपने निलंबित किया था उसी सत्र में आपको इसको पास करना था, क्योंकि आप आप आम चुनाव में जाना चाहते थे ये कह के कि देखो हमने बदल दिया एक टिक और there was nothing else, let's be very clear. अगर आपने 150 सांसद को निलंबित किया है उसी सदन के उसी सत्र में आपको ये कानून पास करने का क्या जल्दबाजी था? द ओनली जल्दबाजी वॉज आप इलेक्शन में, चुनाव में आप कहना चाहते थे कि हमने ये कानून बदल दिया है, क्योंकि आम जनता खुदा ना करे जब उनके ऊपर बाज उनके ऊपर लगेंगे, जब तक आपके ऊपर क्रिमिनल केस दर्ज नहीं होंगे आपको समझ नहीं आएंगे। आम जनता तो सिर्फ खुश है ना सुन के कि लॉलीपॉप मिल गया, देखो मोदी जी ने और एक चेंज कर दिया कानून को, जो ब्रिटिश जमाने का कानून था वो खत्म हो गया, अब ये आ गया।
हत्या, हत्या की कोशिश, बलात्कार पर बात हो चुकी है, इसमें भी कुछ बदला है?
नहीं, बाय एंड लार्ज देखिए बलात्कार के ऊपर सब्सटैंटिव क्रिमिनल चेंज हुआ था। कब हुआ था? जब निर्भय कांड हुआ था, आपको याद होगा। उसके बाद criminal law अमेंडमेंट्स हुआ। इन्होंने इस कानून में वो अमेंडमेंट्स को इंट्रोड्यूस कर दिया है।
हाँ बिल्कुल।
लेकिन अब हम उनके बारे में बात करते हैं। I am very grateful कि नितिन आपने इस टॉपिक छेड़ा है। बहुत बात हो रहा था मैरिटल रेप के ऊपर, मैरिटल रेप के ऊपर बात हो रहा था, इन्होंने मैरिटल रेप छेड़ा नहीं, वही दो साल का रख दिया है।
हम्म।
और वो भी महिला जिसका अपने पुरुष मतलब अपने पति से जुडिशियल सेपरेशन का फॉर्मल ऑर्डर है, और बाकी में मैरिटल रेप इन्होंने इंट्रोड्यूस नहीं किया।
ओके, मतलब शादी में रहते हुए नहीं कर सकते आप, मुकदमा नहीं कर सकते।
शादी में रहते हुए मर्द का मर्द का अधिकार है अपने बीवी को बलात्कार करने का इस कानून के अनुसार।
मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि पहले भी ये था, ऐसा नहीं कि उन्होंने ऐसा किया है, but this is the position. इसलिए हमारे जो विमेंस एक्टिविस्ट है वो कह रहे थे कि आप मैरिटल रेप को रिकग्नाइज करो। इस और एक ये सेक्स क्राइम्स, सेक्सुअल क्राइम्स के ऊपर और एक आपको बताता हूँ और बहुत इंटरेस्टिंग है। 377 आपको पता है, समलैंगिक जो सेक्स के ऊपर थे, तो उसमें कानून ये था जो सुप्रीम कोर्ट ने इसमें क्लैरिफिकेशन डाला है कि कंसेंशुअल सेक्स जो है, मतलब जो जिसमें मर्जी है, डिक्रिमिनलाइज किया गया है।
उसी पर आ रहा था। हम्म। हम्म। डीक्रिमिनलाइज किया जाए उसे। हम्म।
लेकिन जो कंसेंशुअल नहीं था, जो अगर एक मर्द का रेप होता है, अगर बिस्टियलिटी होता है, गौ माता को तो इतना हम मानते हैं, अगर बिस्टियलिटी होते हैं अब तो पूरा 377 पूरा निकाल दिया है। तो आज के दिन में bestiality is not a crime, आज के दिन में male rape is not a crime,
पुरुष पुरुष का रेप करे उस मामले में आप कह रहे हैं।
correct? वही तो मैं कह रहा हूं कि पहले था, खत्म कर दिया उन्होंने, पूरा निकाल दिया है उन्होंने।
अब वो क्राइम नहीं बचा।
और उसके बाद आप देखो ये जो ये जो घटिया जो ड्राफ्टिंग है, जैसा मैंने कहा है, जो अंग्रेजों का जमाने का जेलर जैसा उन्होंने जो डाला है वो सही है, जो अपना दिमाग लगा है वो बंटाधार किया है, इन्होंने एक डिसीट के ऊपर दिया है। हुएवर यूजेस डिसीट, आप वो लैंग्वेज पढ़ो, आपको समझ नहीं आएगा कि क्या लिखा है। Whoever by deceit gets a woman to have sexual intercourse, उसको आप क्राइम कर दिया। अब डिसीट क्या है आप बताओ। अब किसी के ऊपर, you know, our our laws are very pro women. I have been a women's rights activist, but we also have to be very conscious कि बहुत सारे मेल लोग हैं जिनके ऊपर भी अनफेयर एलिगेशंस हो सकता है आज के दिन।
लेकिन ये तो ज्यों का त्यों ही है ना, पहले भी तो ऐसे ही था कि विवाह का अगर झूठा वादा किया या कपटपूर्ण तरीके जैसे नौकरी दिलाना या प्रमोशंस या प्रलोभन, पहचान, ये तो वही है।
अब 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 नहीं, अब नहीं, वो वो नहीं है, वो वो नहीं है।
बदला इसमें कुछ? बदला है कुछ? अच्छा,
पुराना जो लॉ है, पहले तो ऐसा स्पेसिफिक प्रोविजन नहीं था, वो रेप में लाया जाता था as false promise to marry. उसके ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट का और हमारे उच्च न्यायालय का, बहुत सारे स्टेट्स का उच्च न्यायालय का जजमेंट्स है, फैसला है, उन्होंने इसको बहुत रेगुलेट किया है। तो इन्होंने तो इसको एक स्पेसिफिक ऑफेंस बना दिया है। और डिसीट मतलब क्या? अच्छा मान लो, और ये तो महिला का भी अपमान है, कोई सेल्फ रिस्पेक्टिंग वुमन जाके बोलेंगे?
इस पर यही बात हो रही थी कई बार कि ये तो यूं भी गलत है।
आप नहीं समझे मैं आपको क्या बोल रहा हूं। अगर आप ये महिला महिला के लिए कर रहे हो, आप महिला का अपमान कर रहे हो ऐसा लिख के।
हम्म हम्म हम्म, समझ रहा हूं मैं, और इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं कि आप जो ये बात कह रहे हैं इसमें ये बात तो उठ ही रही है, क्या बैठकर कोई चर्चा नहीं हुई है इस पर? आप ऐसा कह रहे हैं?
देखिए देखिए मैं ये मैं ये नहीं कहूँगा कि इसके ऊपर चर्चा नहीं हुआ।
हम्म
संसद ने इसको भेजा गया था, सिलेक्ट कमेटी में भेजा गया था।
हम्म
इनफैक्ट मैं कुछ और चीज़ कहना चाहता हूँ, and I want to compliment the Modi government. इन्होंने जब कोड लाए, जो श्रम अधिनियम के बात कर रहे हैं हम, जो चार श्रमिक कानून लाए, आपको पता होगा कि मिनिस्ट्री ऑफ लेबर ने ये कानून वेबसाइट में तीन साल के लिए डाला, तीन साल, और सबसे स्टेक होल्डर से। देखिए, you can't please everyone all the time. कोई भी कानून बनाओगे कभी कोई तो होगा जिसको उसके ऊपर इंतजार, ऑब्जेक्शन होगा, will not be happy.
हम्म
लेकिन ये जो ड्राफ्ट इन्होंने बनाया, इन्होंने एक एक प्रोफेसर वाजपेयी के नेतृत्व में एक एनएलयू का प्रोफेसर है, उनके नेतृत्व में कमेटी बनाया, जो भी है, और लॉ कमीशन का रिकमेंडेशन भी है कि हाँ क्रिमिनल रिफॉर्म होना चाहिए, कानून बनना चाहिए। No one is doubting, as I said, I I started by saying कि नियत अच्छा है, लेकिन आप जी ये ड्राफ्ट बनाया, it was never put in the public domain until it was introduced in parliament. आपको पता होगा कि this is the second draft, आपको पता है उन्होंने पहले this is this is called the criminal law amendments, the criminal law bhartiya nyaya sanhita 2003 का पहले लाया, उसके बाद विड्रॉ किया वो बिल। उस बिल में तो इतने सारे टाइपोस थे, we had a we had a gala time on Twitter making fun of of that bill. वो तो class first year law student भी इतना घटिया बिल ना बनाए, उन्होंने बिल बना के संसद में डाल दिया और उसके बाद इन्होंने इसको विड्रॉ किया। आप आप चैनल्स तो उसके बारे में बात नहीं करेंगे, तो कोई नहीं बात किया कि ये कैसा घटिया बिल आपने बनाया, लेकिन उन्होंने विड्रॉ किया। एंड इसके लिए उनको सराहना चाहिए कि उन्होंने एटलीस्ट क्रिटिसिज्म हुआ, वो क्रिटिसिज्म एक्सेप्ट किया, उन्होंने पूरा bill bill lock stock and barrel withdraw किया, नया बिल डाले उन्होंने। माय पॉइंट इज दिस, जैसे आपने देखा कि कृषि कानून में भी जैसा हुआ, आ, अब गृह मंत्री ने भी ये कहा है कि अरे आपका कोई आपत्ति है तो हमें आ जाओ, बताओ, हम संशोधन करेंगे। ये क्या, जैसे मैंने आपको बातचीत कर रहे थे आपको बताया, ये कोई डिनर मेन्यू नहीं है कि अरे पनीर पसंद आप आज अच्छा नहीं लगा, आज गोभी आलू बना दो। हम लोगों का जिंदगी का बात कर रहे हैं, ये criminal law है, ये एविडेंस लॉ है।
लेकिन किन किन लोगों से बात करनी चाहिए, मैं ये पूछ रहा हूँ। आप खुद मान रहे हैं कि सेलेक्ट सेलेक्ट कमेटी के पास पहुँचा था, उसके बाद आप कह रहे हैं संसद में तो आया ही था, है ना? आप कह रहे हैं कि उस वक्त सांसद मौजूद नहीं थे, सस्पेंड थे, है ना?
Absolutely, that is a very important, that no no that is a very important thing, let's not undermine that.
हाँ, लेकिन उसके पहले भी बात हुई है। हम्म,
हमारे जो सिस्टम जो है, हमारे सिस्टम में our MPs are representatives, वो प्रतिपक्ष में हो विपक्ष में हो, वो हमारे रिप्रेजेंटेटिव है।
सही है।
अगर आप ये कानून पब्लिक डोमेन में देते, उसके बाद बार एसोसिएशंस को इन्वॉल्व करते और बोलते कि आप सब वकील को ये भेजो, हमें हमें आ जाते हैं ना व्हाट्सएप में सबको आ जाते हैं कि वोट दीजिएगा, आते हैं कि नहीं आते हैं? एक पीडीएफ व्हाट्सएप में सबको भेज दो ना कि ये हम कानून प्रपोज कर रहे हैं।
इसमें बार एसोसिएशंस के सुझाव नहीं लिए गए पहले?
नहीं, बार एसोसिएशन को सुझाव अब ले लो बार, हालाँकि इन्होंने स्टेट हाई कोर्ट्स को भेजा था, ये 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 बात गलत होगा हम अगर कहेंगे कि उन्होंने कोई कंसल्टेशन नहीं किया, उन्होंने कंसल्टेशन किया, सुप्रीम कोर्ट को, स्टेट स्टेट को भेजा गया है।
अब कहा गया है कि अब ले लो। हम्म, हाई कोर्ट्स को। हम्म,
मैं कह रहा हूं कि आम जनता को, कंज्यूमर्स ऑफ जस्टिस को, सिर्फ lawyers नहीं, ये तो गलत बात है कि हम सोचते हैं कि ये कानून सिर्फ वकीलों का है, हम तो ठेकेदार हैं, लेकिन जिसके लिए, आपके लिए, आवाम के लिए है, जनता के लिए है, सबको भेजो ना। अब आप कह, एक मिनट, नहीं, एक चीज, एक चीज, एक चीज, एक चीज, एक चीज, एक चीज, यही डीकोलोनाइजेशन है।
ये अच्छा सुझाव है, लेकिन लेट होगा इसमें। हम्म,
क्या डीकोलोनाइजेशन है कि दूसरे तरीके से देखो कि जनता को लो।
ये अच्छा होता।
ये जो ये तो हमारे ब्रिटिश का परंपरा है कि एक पार्लियामेंट है हाउस ऑफ वेस्टमिंस्टर है House of Commons House of Lords की महारानी आके बैठेगी और वहाँ जनता प्रतिनिधि फैसला करेगा। You really wanted to revolutionise आप सच में डीकोलोनाइजेशन करना चाहते थे? एक एंड एवरीवन वुड से कि ये तो एक रेवोल्यूशनरी है कि मोदी जी ने हर मोबाइल में भेज दिया। जैसे जनधन में पैसा खटाखट खटाखट राहुल बोल रहे थे जाएगा, मोदी जी खटाखट खटाखट सबको भेज देते थे ये कि ये देखो ये कानून कर रहे भैया आपको कुछ बोलना है तो बोल दो।
ठीक है, ज़ीरो एफ आई आर की तारीफ करेंगे आप?
मैं तो इतना तारीफ कर रहा हूँ, आप have I have I not praised? जहां ता, जहां तारीफ काबिल है, काबिल तारीफ है, क्या है काबिल, whatever it is, wherever praise has to be made, हाँ I have praised.
नहीं नहीं की आपने, मैं पूछ रहा हूँ। हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल सही बोले आप, काबिल तारीफ है। हाँ नहीं तो पूछ रहा हूँ कि ज़ीरो एफ आई आर में कोई प्रॉब्लम है कि इस, इसकी तारीफ होनी चाहिए?
And zero F zero F R, एक मिनट, ज़ीरो एफ I R एग्जैक्टली क्या आपको पूरा एक भानासुर लाना था ज़ीरो एफ I R करने के लिए?
पहले भी थी वैसे। हम्म हम्म
आपके श्रोता पूछ रहे भानासुर क्या है, उन्होंने महिषासुर सुना है, बकासुर सुना है, इतने असुर का नाम सुना है, भानासुर नहीं सुना।
हम्म
भानासुर है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, भानासुर संहिता। तो भानासुर संहिता बनाने का जरूरत था आपको जीरो एफ I R करने के लिए?
आप डिमन डिमनाइज कर रहे हो कानून को।
नहीं नहीं, हम हम तो कलकत्ता से है, बंगाल से, हम तो असुर को भी अपना मानते हैं। दुर्गा पूजा में जब दशमी का दिन हम असुर को भी मिठा मिठाई खिलाते हैं।
हम्म सिर्फ यही चेंज नहीं हुआ है, और भी चीज़ें चेंज हुई हैं। जैसे आप देखिए कि अब अनुपस्थिति में ट्रायल हो सकते हैं।
हाँ
वैसे मैं एक बात देख रहा था, इसके दोनों पहलू हैं। जब देश की आज़ादी से पहले ये कानून था कि आरोपी को कटघरे में खड़ा होना चाहिए, और भगत सिंह और उनके अन्य साथी जब अनशन पर थे वो कटघरे तक गए नहीं, तो बड़ी प्रॉब्लम हुई कि इसे केस को आगे कैसे बढ़ाएंगे। तब ये कानून आया कि अगर वो नहीं आते तो भी ट्रायल कर लो। उसमें लेजिस्लेटिव असेंबली में एक लंबी बहस हुई थी, उसमें मोहम्मद अली जिन्ना ने भगत सिंह वगैरह की तरफ से एक बहुत अच्छे तर्क रखे थे। उन्होंने कहा कि इससे बड़ा अन्याय ही नहीं हो सकता कि कोई कटघरे में ना खड़ा हो और आप ट्रायल कर लो उसका। अभी ये कानून आ गया है कि अनुपस्थिति में ट्रायल होगा, लेकिन इस मामले में तो ठीक ही है कि जब विजय माल्या नहीं वापस लौटते, नीरव मोदी नहीं वापस आते तो ट्रायल किया जाए, नहीं आएंगे तब कब तक रुके रहेंगे। इस पर क्या राय है?
Nitin, first of all I am very impressed with your knowledge of legal history. आपके श्रोता को जान के बहुत they'll be very happy to know fact. ये जो भगत सिंह का आपने बात किया है, आपको पता होगा हिंदुस्तान में शायद वर्ल्ड में ये एक ट्रायल है जिसके लिए सिर्फ एक कानून बनाया गया था ऑर्डिनेंस का, और वो ऑर्डिनेंस लैप्स हो गया। सेंट्रल असेंबली ने उस ऑर्डिनेंस को पास नहीं किया। सिर्फ एक ऑर्डिनेंस के अंडर ये सिस्टम किया गया और भगत सिंह, राजगुरु और उनको मारा गया। Coming to your point, very good, हाँ, but coming to your point, <laughs> Coming to coming to your point that yes, it is a it is a very good thing.
शुक्रिया वकील साहब।
Um, uh, a lot of people have tried to avoid trials, and uh, trial in absentia is fine, but whether these will meet international standards, you have to also see. देखिए हम तो हमारे देश में हम तो हमारे देश में शाहन शाह साहब है विश्वगुरु है लेकिन अगर हम ट्रायल इन एब्सेंशिया करके एक फैसला लेके एक्सट्रेडिशन के लिए जाते हैं लंदन में आपने विजय माल्या का ज़िक्र किया इसलिए मैं विजय माल्या का बोल रहा हूँ। Whether internationally they will accept that is another issue
नहीं, वो ये तो एक्सेप्ट करें कि हमारे यहाँ मुकदमा है, इसे वापस तो दो, और अगर संधि है तो वैसे भी दो,
वो तो कर रहे हैं। आपने तो न्यूज़ कैरी किया था दो साल पहले कि हम जीत गए विजय माल्या के केस में विजय माल्या अपील डाला है।
वापस आ रहा है। हम्म।
हाँ तो फिर क्या हुआ उसका अपील का?
तो ठीक है, आप वापस मत दो, हम मुकदमा कर लेंगे।
पूछा आपने आप आपने सरकार से पूछा?
उसका एक फ़ायदा ये होगा जो मुझे समझ में आता है कि यहाँ ट्रायल हो गया और अगर उसकी संपत्ति को कुर्क करके नीलामी करनी हो तो एटलीस्ट वो हो सकता है।
हाँ। अच्छा मैं और एक चीज़
तो जो उसके द्वारा पीड़ित लोग हैं उसमें कम से कम मुआवजा बढ़ सकता है, चाहे वो बैंक हो या एम्प्लॉयज हो।
अब मैं अब मैं आपको एक चीज़ बोलता हूँ कि you know दे एक इंग्लिश में कहावत है आप प्लीज़ मेरे लिए कर दीजिए।
ठीक है, अगर मैं कर पाया।
I will treat you to cup मैं आपको चाय ट्रीट कर दूँगा कि आप मेरे अनुवाद कर दे रहे हो।
मेरी अंग्रेजी आपकी हिंदी बराबर है, बताइए आप।
नहीं।
<laughs> कोशिश करेंगे।
ये कहते हैं the road to hell is paved with good intentions
बताओ है ना।
<laughs> तो ये जो आप कह रहे हो विजय माल्या को सोच के अगर आप ऐसा बना रहे हो आप सोचो कल आपका संपत्ति भी हड़प हो सकता है। क्योंकि अब ये पावर दिया है कि एक सुपरिटेंडेंट ऑफ़ पुलिस सिंपली एक अदालत में जाके कहेगा कि इसका प्रॉपर्टी जब्त कर लो।
ये मिल नहीं रहा आदमी।
नहीं किसी का भी।
हाँ, मतलब कोई भी आदमी ये मिल नहीं रहा।
Any no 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 not मिल रहे नहीं।
Okay.
Sorry sorry please understand under this law a new concept has been introduced और वो ये कॉन्सेप्ट ये है forfeiture of property anyone involved in criminal activity you can forfeit the property पहले जो था हमारे कानून में ये जब हमने ये जो ब्लू कॉलर क्राइम ये सब इंट्रोड्यूस किया था तो हमने अमेंडमेंट करके specifically for specific crimes introduce किया था फॉरफीचर ऑफ़ प्रॉपर्टी अब इस कानून में भानासुर में अब पूरे any crime any criminal activity property can be forfeited
हम्म hmm हम्म। एक और चीज़ जो मैं पढ़ रहा था कि किसी आरोपी के नाम पर यदि एक से ज़्यादा अपराध हैं तो जो उसको वैधानिक जमानत मिलती थी, है ना, वो भी नहीं होगी अब। ये प्रॉब्लमेटिक है नहीं है?
See that it, it all depends on the on the facts of the case. So I, I really don't want to uh, you know जैसे आपने एक प्रश्न पूछा ये आज तीन दिन है।
hmm.
जब इस कानून का बरसी होगा you and I will meet again and will discuss कि प्रॉब्लम्स कैसे अनफोल्ड किया गया है।
ऑब्वियसली।
अब अब it's too early too premature to say कि किसमें प्रॉब्लम होगा किसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। ये जो देखिए एक चीज़ तो है कि जैसे मैंने कहा कि इसमें बहुत सारे पॉजिटिव चीज़ भी उन्होंने किया है कोशिश किया है। जैसे जैसे
इलेक्ट्रॉनिक समन क्या है? पॉजिटिव नेगेटिव?
अब देखो
लोग समन से बचते थे, लेते ही नहीं थे।
अब देखो अब इसमें तो हम फंस जाएँगे आपको जवाब ऐसा दे और ऐसा दे फंस जाएंगे। अब इस कानून में उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस इतना एक्सेप्ट किया है, and we are living in the age of deep fakes, we are living in the age of AI, artificial intelligence.
हम्म, बिल्कुल।
तो it is, and you have seen the level of infrastructure. अगर मान लो एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डीप फेक करके Jhumru Talaiya, I am sorry, I don't want denigrate anyone, when I say Jhumru Talaiya I mean the lack of infrastructure. Jhumru Talaiya में एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, झुमरी तलैया में, सॉरी, झुमरी तलैया में आप एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जहां उनके पास बिजली भी नहीं है, वहां एक डीप फेक दे दिया और कानून कहते हैं कि इसको आपको एडमिट करना है एज एविडेंस।
झुमरी तलैया। हम्म।
आप बताओ क्या करेगा वो?
अच्छा, बोलते हुए तो बात अच्छी लगती है, लेकिन सच में कोर्ट्स के अंदर इलेक्ट्रॉनिक उपकरण नहीं है जो एक्सेस कर सकें इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों का, सच में।
ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कि नहीं है।
हम्म। हम्म।
एंड, uh, जजेस के पास मोबाइल है, लैपटॉप भी है, इंफ्रास्ट्रक्चर
मोबाइल तो है ना जजेस के पास, वकील के पास भी है। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ वकील साहब, क्योंकि ऐसी बात करते हो ऐसा लगता है कि विरोध भी विरोध के लिए तो नहीं हो रहा कहीं थोड़ा बहुत
एकदम नहीं, एकदम नहीं। In fact as I said, इसलिए तो मैंने कहा कि these are very very revolutionary. आज ही मैं एक आर्बिट्रेशन में था और हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस थे उस पैनल में, और हम यही चर्चा कर रहे थे कि पैंडेमिक का भी पॉजिटिव थिंग्स होता है, भानासुर का भी होगा। पैंडेमिक का क्या पॉजिटिव थिंग था? ये जो हमारे जो कोरोना पैंडेमिक हुआ, इससे हमारे लीगल टेक्नोलॉजी 10 साल आगे चले गए। ये जो हम वर्चुअल कॉन्फ्रेंस, वर्चुअल केसेस करते हैं, वर्चुअली, वर्चुअली अपीयर होते हैं, प्रिजनर को वर्चुअल अपीयर, अभी इसमें ये सब आ गया है इसमें कि, कि प्रिजनर का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से ये रिमांड एक्सटेंशन हो सकता है।
होने लगा है। बड़े बड़े अधिकारी भी हो रहे हैं। और अभी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप किसी डीएमएसएसपी को तुरंत बुला तो ऐसा मत करो, वर्चुअली अपीयर हो रहा तो हो जाने दो जी, कोर्ट्स को कहा है।
जी, मैं सिर्फ, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि दो तरीके हैं।
हम्म।
एक तो आप,
नहीं, पर मैं ऐसा टोक के पूछ रहा हूँ, जब सुप्रीम कोर्ट ये बात कहती है तब वकील कोई नहीं कहता है कि आप वर्चुअली अपीयर होने का अधिकार देते हैं अधिकारियों को कोर्ट्स के सामने, तब ये नहीं बात हो रही कि जी नेट स्लो होगा नहीं होगा तो क्या होगा। लेकिन जब सरकार ने कह दिया कि इलेक्ट्रॉनिक समन्स और इलेक्ट्रॉनिक सबूत, तो वकील ये आपत्ति कर रहे हैं कि ऐसा कैसे होगा, अभी तो तकनीक पहुंची ही नहीं है अदालतों तक।
अब देखो मैं अब स-, अब मैं तो यहाँ वकील का रिप्रेजेंटेटिव नहीं हूँ कि मैं सब वक-, सब वकीलों <laughs> अच्छा, आप इसलिए बोला कि मैं, मैं तो फिर तो आपको बार एसोसिएशन का प्रेसिडेंट को बुलाना चाहिए था।
मैंने तो इसलिए बुलाया है <laughs> कि आप आ, नहीं नहीं, आप अपने हिस्से की आपत्तियां तो बताएं। हाँ, वो मिलेंगे तो नहीं बुलाऊंगा कभी। आप लोग अपने अपने हम्म हम्म हम्म
फिर, फिर आपको, फिर आप, आप फिर मंडन मिश्रा जी जो हमारे चेयरपर्सन है बार काउंसिल का, उनको बुलाइए, वो तो पूरा बोलेगा कोई आपत्ति नहीं है।
हम्म, नहीं तो आपत्ति तो वकीलों को थी, अभी सड़कों पे दो तीन जगह तो दिखाई दे रहे थे, बाद में समझा के उन्हें किया अंदर कि ऐसा मत करो। इनफैक्ट एक जगह तो कोर्ट ने कहा कि गलत हो गई है, आप हमें बता दो क्या क्या दिक्कतें हैं।
आपको पता होगा कि Karnataka is introducing a state criminal law amendment, introducing 24 changes to this law. Within 3 days they have decided to do so.
hmm
And when that happens many other opposition states will also introduce criminal law amendments.
और राज्य अपने हिसाब से कर सकते हैं।
कर सकते हैं, लेकिन हमारे संविधान में, क्योंकि आपको पता होगा कि हमारे तीन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट होते हैं जहां कानून सिर्फ राज्य सरकार, राज्य के जो विधानसभा बना सकते हैं, सेंट्रल लिस्ट होते हैं जहां सिर्फ हमारे पार्लियामेंट बना सकते हैं।
हम्म। राज्य सूची, संघ सूची, समवर्ती सूची, कॉन्करेंट लिस्ट लास्ट वाली, हाँ समझिए।
हाँ हाँ हाँ, your legal education is really showing.
नहीं नहीं, मैं पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट हूँ।
हाँ <laughs> तो ये criminal laws comes in concurrent list, तो इसमें राज्य सरकार भी कानून बना सकते हैं और केंद्र सरकार भी बना सकते हैं।
<laughs> जी जी। हाँ,
और अगर केंद्र का कानून है, अगर उसमें कोई चेंज चाहते, फेरबदल चाहते, राज्य उस कानून को भी पास कर संशोधन कर सकते हैं, लेकिन राष्ट्रपति महोदय को उसको स्वीकृति देना होगा।
ये इंटरेस्टिंग है, मैं जानकारी के लिए पूछ रहा हूँ कि आ, ऐसा हो सकता है फिर कि यूपी में एक अपराध करूँ मैं और अब बिहार में भी करूँ, दोनों जगह की सज़ा अलग हो?
देखिए, अपराध तो एक है और ट्रायल एक ही होगा, और सजा जहां आपका अपराध कमिट हुआ है उसके उस, उसके लॉ will be apply.
हम्म हम्म। यही तो पूछ रहा हूँ मैं कि अगर बिहार संशोधन कर दे और यूपी मान ले केंद्र का ही कानून, तो यूपी में जो मैं अपराध कर रहा हूं वही अपराध यदि बिहार में करूं तो क्या दोनों की सजा अलग होगी?
हम्म हाँ,
ऐसा होता है?
ये भी हो सकता है कि अपराधी ना हो। अगर आप यहाँ, मैं और आप यहाँ पे यहाँ बैठ के विस्की या बियर पिए, ये तो अपराध नहीं है ना, लेकिन आप गुजरात में ये गुजरात में आप पियो, आप अपराध है।
हम्म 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 सही, ये अपराध है वहाँ। अच्छा, हाँ हाँ, बिहार में पियो तो अपराध है।
तो what is what, इसमें आश्चर्य आश्चर्यचकित होने का क्या बात है?
नहीं, क्योंकि एक देश एक कानून वाली बात भी तो है हमारे देश में।
हमारे देश में तो अब ये चल रहा है, एक देश एक सब कुछ। हाँ, लेकिन संविधान में हर राज्य को अलग अधिकार दिया गया है कि वो अपना कानून बना सकते हैं।
मैं जानकारी के लिए पूछ रहा हूं, ये किस हद तक कर सकते हैं?
जैसे जैसे
हत्या पर तो नहीं कर सकते होंगे ना कि कहीं अपराध ना हो और कहीं अपराध हो।
आज तक नहीं हुआ है, आज तक नहीं हुआ है, लेकिन हमारे संविधान में कोई प्रावधान नहीं है कि कोई भी राज्य अपना कानून बनाए।
हाँ, मैं समझने के लिए पूछ रहा हूँ। अच्छा,
जैसे मैंने कहा कि ओनली चेक ये है कि उस राज्य के कानून को माननीय राज राष्ट्रपति महोदया को स्वीकृति देना होगा। अब आपको पता है कि उस राष्ट्रपति महोदय केंद्र सरकार के सलाह के अनुसार चलेंगे, तो अगर केंद्र सरकार वो अनुमति देते हैं तो वो कानून उसके लिए हो जाएगा।
हाँ, तो केंद्र सरकार अनुमति नहीं देगी।
आपको पता है, आपको आपको पता आपको पता होगा कि बहुत साल आप हम जहां बैठे हैं यूपी में एंटीसिपेटरी बेल नहीं था, बाकी होल कंट्री में था, तो इसमें इट्स नॉर्मल.
हाँ, जगह थी। हाँ, अच्छा अच्छा, नहीं नहीं, आम लोगों को नहीं मालूम ना, मुझे भी नहीं मालूम है, मैं समझने की कोशिश कर रहा हूँ।
हाँ हाँ हाँ, सॉरी सॉरी, हाँ हाँ, तो इसलिए it's normal, states have different law.
मैं फंस फंसा नहीं रहा आपको, मैं पूछने की कोशिश, आप फंसेंगे भी नहीं, वकील हैं आप।
नहीं नहीं, आप फंसाओ, हमारे ये तो ये तो हमारे पे, ये तो हमारा पेशा ही है फंसना और फंसाना।
<laughs> नहीं नहीं, तो समझने की कोशिश कर रहा हूँ केवल। तो अच्छा, तो ऐसा चेंज किया जा सकता है।
जी।
तो कई बार फिर मैं ये सोचता हूँ कि जब हाई कोर्ट में, जैसे यूपी हाई कोर्ट में कोई कानून बदला हमने यहाँ पे केंद्र का बनाया हुआ और यूपी हाई कोर्ट में गया, तो यूपी हाई कोर्ट तो यूपी के हिसाब से फिर जजमेंट देती होगी, और फिर इसकी अपील मैं सुप्रीम कोर्ट में करूँगा तो वहाँ कुछ कॉन्ट्रडिक्शंस नहीं होते होंगे?
हम्म, कैसे कॉन्ट्रडिक्शन होंगे?
जैसे यहाँ जी
सुप्रीम, देखिए, Supreme Court will apply the law as applicable in that state.
हाँ
तो अगर यूपी से केस जा रहे सुप्रीम कोर्ट में, तो सुप्रीम कोर्ट यूपी का लॉ अप्लाई करेंगे। वो वो गुजरात का लॉ तो थोड़ा अप्लाई करेंगे।
सही, सही। एक दो चीज़ें और पूछ लेता हूँ फिर पॉडकास्ट अपने अंत की तरफ है। इस बार चोरी और स्नैचिंग, मतलब स्नैचिंग को थोड़ा गंभीर माना गया इस बार, अलग से उसके लिए सज़ा बनाई है, है ना?
हाँ अच्छा है।
ऐसे ही लिंचिंग को भी लेकर है, उसमें क्या है, लिंचिंग को लेकर क्या है?
हम्म। इन्होंने देखिए,
क्योंकि मेरा ख्याल है कोर्ट ने भी कहा था, सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था ये।
हाँ नहीं, मैं इसमें एक चीज़ बताना चाहता हूँ because this a very important thing which I forgot, you never asked me.
हम्म।
इन्होंने जो हॉच पॉच किया है, and I don't know how they are going to make it work. Lynching से भी ऊपर है टेररिज्म।
हाँ
आपको पता है कि यूएपीए में, I am sorry I am introducing a new thing because I thought your your viewers would want to know this.
Please,
UAPA का हमारा पूरा एक लॉ है टेररिज्म के ऊपर।
बिल्कुल।
इन्होंने अब यूएपीए का रिपील नहीं किया है, वही प्रावधान उन्होंने न्याय संहिता में डाल दिया है।
हम्म।
और एक पुलिस ऑफिसर राज्य में उनको अधिकार दे दिया है कि वो डिसाइड करेगा कि एक ऑफेंस को यूएपीए टेररिस्ट ऑफेंस माना जाएगा या नॉर्मल क्राइम माना जाएगा।
ये पुलिस तय करेगी।
अब ये बहुत इंटरेस्टिंग है कि ये कैसे प्ले आउट करेगा। मान लो एक अपोजिशन स्टेट है और जिसके खिलाफ आरोप है वो रूलिंग पार्टी ऑफ सेंटर का कोई कार्यकर्ता हो, वो उसको फिर टेररिस्ट बना के वो टेररिस्ट में ट्राई करेगा।
हम्म हम्म हम्म।
I really don't know what is the thinking behind this. इसके ऊपर मैंने एक आर्टिकल भी लिखा है।
नहीं, आतंकवाद निरोधी कानून तो पहले भी खूब इसी तरह चर्चा में रहे हैं।
Exactly, I am not on,
पहले वो पोटा था, फिर अब आप यूएपीए <laughs> सोच लीजिए अब।
नहीं नहीं, यूएपीए तो अभी भी है। मैं, what I am trying to say is, आपको डबल डबल कानून कैसे कैसे ऑपरेट करोगे?
हाँ,
आप यूएपीए तो खत्म नहीं कर रहे हो, यूएपीए चल रहे हैं और उसके ऊपर आपने अब टेररिज्म को इसमें डाल दिया, मको मकोका को भी, मकोका ऑर्गेनाइज क्राइम, मकोका का प्रोविजंस आप इसमें डाल दिया।
वो भी नहीं खत्म हुआ है। मेरा ख्याल है संगठित अपराध में डाटा है किसमें, वो भी। हाँ, वही वही वही।
So I really don't know. सच में एक्चुअली आपको पॉडकास्ट करना चाहिए uh, सरकार के कोई uh, मंत्री से कि समझाओ कि आपकी थिंकिंग क्या थे। I can't explain why they have done it, what they have done. I can, मैं सिर्फ है, आपको हैरानी प्रकट प्रकट कर सकता हूँ, लेकिन कारण नहीं बता सकता हूँ कि क्यों क्या है।
आपका पक्ष भी तो सुनना था।
<laughs> चलो शुक्र है कि आपने हमारे पक्ष सुना, लेकिन कानून कानून बनाने के पहले अगर हमारा पक्ष सुनते तो और भी अच्छा।
सरकार के मंत्रियों को तो हम मेल लिखते रहते हैं, अप्रोच करेंगे कोई। हाँ, और वो अब उसमें तो हमारा हाथ थोड़ा ही है। <laughs> पर आ, अब लोग कम से कम सुने।
इंशाअल्लाह एक दिन हो जाएगा।
अच्छा, अब कम से कम लोग सुने कि वकील जो हैं जिनके ऊपर ये आफत पड़ी है या कहें कि जिनको ये नया टास्क मिला है।
वकील के ऊपर कोई आफत नहीं पड़ता है।
अच्छा, वकील तो मुकदमा जीतता ही जीतता है।
Now you are getting into trouble if I now if I say further. <laughs>
है तो कॉम्प्लिकेटेड देखिए, और बहुत सीरियस है। हम हंसी मजाक में बात कर तो रहे हैं जो आप कह रहे थे अभी भी, क्योंकि जो फंसेगा, अब खिचड़ी है, पहली बहुत खिचड़ी था कानून, और अब ये बहुत प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि अब तो वकील भी कंफ्यूज होगा
बहुत खिचड़ी है, बहुत खिचड़ी है, बहुत कंफ्यूज होगा।
और कुछ वक्त तक ये स्थिति रहनी है। तो जो इस संधि काल में जिसमें हौच-पौच रहने वाला है, बाद में क्लैरिटी भले आ जाए, जो इस संधि काल में मुकदमों में फंसने वाले हैं या करने भी वाले हैं, वो एक अजीब से पसोपेश में रहेंगे और कब तक रहेगा पता
One, one way of bringing about the amendments was to phase out that you first change the substantive law, wait for some time, see how it pans out, then change the procedural law.
नहीं। हम्म,
इन्होंने and then change the evidence law.
हम्म, एक साथ कर दिया।
इन्होंने सब इकट्ठा कर दिया।
क्रमशः करना चाहिए था, एक एक करके करते तो पता चलता रहता कि प्रैक्टिकली क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं।
जी, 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 जी। और इसमें भी आप, और एक चीज़, ये जो आपने कहा ना कि पाँच साल तो अच्छा, अच्छा नियत है, साफ है, ये है, लेकिन उसमें कोई कॉन्सिक्वेंस नहीं है।
हम्म,
मैं जब कॉन्सिक्वेंस का बात कर रहा हूँ कि इसमें अमेरिका में जब कानून बनाए जाते हैं, जैसे violence against women act, I was involved in the, in the national campaign for the domestic violence law, और हमने उसमें एक प्रावधान दिया था और उसको ही काट दिया, बाकी सब मान के उन्होंने लॉ भी बना लिया।
हम्म,
एक प्रावधान ये था कि सरकार कमिट करेंगे बजट में इतना पैसा हर, हर साल को इतना पैसा दिया जाएगा इस अधिनियम को इफेक्टिव करने के लिए।
हम्म,
तो आप कह रहे हो कि मोबाइल वैन बनेंगे, इलेक्ट्रिक एविडेंस हो, इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस होगा, ये होगा, आप कितना कमिट कर रहे हो कि this is the amount we are committing to ensure the infrastructure for the law. बहुत सारी चीज़ तो फ्री जो है आपने अमेंड कर दिया और अच्छा भी किया है, जैसे the right to inform the accused and the victim at every stage of the investigation and the trial, which is a very good thing, and I compliment the government for that.
hmm,
लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में क्या?
सही। क्या एक चीज़ का कमिटमेंट भी मिला है कि कुछ ट्रेनिंग प्रोग्राम्स चलेंगे वकीलों को या लॉ स्टूडेंट्स को या पुलिस के लोगों को या पुलिस के बड़े अफसरों को जागरूक करने के लिए?
नहीं, नहीं, लॉ लीगल गारंटी।
क्योंकि देखिए एक चीज़ सम, मैं मतलब अभी बैठ के समस्या समझ रहा हूँ मैं एक आम इंसान की हैसियत से भी, कि प्रोसेस भले ही दस बारह साल अभी चलेगा समझने समझाने का, लेकिन जिन लोगों को उसमें सीधा मुठभेड़ करनी है, जैसे पुलिस अधिकारियों को या किसी को भी, उन्हें तो आपको बहुत जल्दी जागरूक करना पड़ेगा ना। तो उसके लिए तो आपको बहुत जल्दी ट्रेनिंग्स करानी चाहिए, फिर बहुत जल्दी ये किताबें छपनी चाहिए, बहुत जल्दी उन्हें मिलनी चाहिए। अभी मुझे पता चला, मैं कुछ इंटरव्यूज़ देख रहा था कुछ लोगों के, तो वो कह रहे थे कि अभी तो किताब ही हाथ में नहीं आई है।
मेरे पास हाथ में किताब I don't show this, but इसमें भी टाइपोज है, अब क्या करें। नो, बट, uh, आप जो पॉइंट कह रहे हो वो एकदम सही है। हालांकि होम मिनिस्टर ने कहा है कि हमने बहुत सारे ट्रेनिंग पुलिस के लिए किया है, लेकिन क्या ट्रेनिंग हुआ है दिस, ये हम वकीलों को भी इतना सम-, समय लग रहा है समझने के लिए।
अगर मैं तीस ऑलमोस्ट थर्टी इयर्स प्रैक्टिस में हूँ, अगर मुझे इतना टाइम लग रहा है अपना दिमाग लगाने के लिए, you can imagine a constable. I am not I am not trying to insult the constable, I am just saying that that is not his training, that is not his regular job.
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वो तो बेसिक कानून के हिसाब से चलते हैं बेचारे,
हाँ, तो उनको भी ट्रेन करने के लिए, सम, समझाने के लिए, which is why the opposition demanded that okay, don't don't withdraw the law, don't make 1st July the deadline, you put the deadline to 31st December. You are here for another five years. Hmm. You can claim the glory after that. At least six months though, or is six months when everyone would know that they mean business. Lawyers, judges, prosecutors, uh, police, everyone would uh, then, you know, work towards that.
दोस्ती हो जाएगी नए कानून उससे कम से कम पाँच छः साल में।
जी।
अभी सलाह मांगी जा रही है, आखिरी सवाल है मेरा। वैसे बहुत सारे लोगों ने सवाल भेजे थे आपके लिए, पर अब समय हो चुका है। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे बहुत सारे सवाल आए थे, तो एक घंटा और लग जाएगा, रहने देते हैं। और मेरा ख्याल है बहुत सारे आपने एड्रेस कर लिए। आखिरी मेरा सवाल आपसे ये था कि अभी सलाह मांगी जा रही है, देरी देर से सही मगर मांगी तो जा रही है, आप देंगे कुछ सलाह, भेजेंगे?
नहीं, मेरे से तो कोई नहीं मांगा है।
आपसे नहीं मांगी है, वकीलों से कहा जा रहा है कि आप बार में दे दें, हाई कोर्ट्स ने भी कहा है कि दे दें।
So it has to be in a structured way, no? The bar, the, let let the bar council, bar associations be asked by the government to to ask lawyers to give feedback. आज के दिन में आप देखो टेक्नोलॉजी इतना है, कितना आप लोग एग्जिट पोल्स करते हो ना, लोग से सलाह तो पूछते हो, राइट और रॉन्ग।
हम्म हम्म हम्म
तो वाई, जैसे मैंने कहा कि real decolonisation is to think differently. In India, involve the people.
हम्म
हमारे our legal system was based on a colonial system. Colonial system में there was a राज। हमने तो वो डीकोलोनाइज नहीं किया। बाबू तो बाबू ही है, अफसर तो अफसर ही है। डीकोलोनाइजेशन आप एक गरीब के ऊपर लगा रहे हो ये सब नया कानून बना के। आपने जैसे आपने हमने छेड़ा था बात, आपने लीगल एड सिस्टम का रिफॉर्म के बारे में कुछ किया है? आपने इसमें प्रावधान किया है कि हर senior advocate has to actually do free ten free cases a day a month और ट्वेंटी फ्री केसेस अ मंथ?
उससे भी सामुदायिक सेवा थोड़ी बहुत करनी चाहिए।
हाँ, I will be killed by my fellow senior advocates, but whatever. Nothing. This is all cosmetic, no?
Yes, बहुत बहुत शुक्रिया वकील साहब, इतना समय आपने दिया।
Thank you. धन्यवाद।
उम्मीद यही है कि अब जो सलाह मशवरे जाएंगे और जो आ, केस अब चलेंगे, कुछ दो चार मुठभेड़ होंगी नए कानून से, उसमें जो प्रॉब्लम्स निकलेंगी वो एड्रेस की जाए, संशोधन किया जाए और बहुत जल्दी, मैं नहीं कहता दस बीस साल, लेकिन जल्दी से जल्दी चीज़ें ठीक हो जाएं, स्मूथ हो जाएं। और जैसे सिस्टम हमारा चल रहा था, मैं इसे एक फेल सिस्टम नहीं मानता अभी भी, भले देर होती हो, लेकिन यहाँ कम से कम जैसा आपने कहा कि देर हो रही है, लेकिन फिर भी ये सिद्धांत कि भले ही निन्यानवे बेकसूर, निन्यानवे कसूरवार छूट जाएं, है ना, लेकिन एक बेकसूर को सज़ा नहीं होनी चाहिए। तो उम्मीद है कि ये सिद्धांत जो है वो अभी भी जिंदा रहेगा, कायम रहेगा नए कानूनों के बाद भी, और जो प्रॉब्लम से दूर हो जाएंगे।
उम्मीद से दुनिया कायम दुनिया कायम है, ज़रूर।
उम्मीद पर दुनिया कायम है। और, और आप ही हमारे रिप्रेजेंटेटिव हैं, वकील लोग ही, तो दीजिए अच्छी अच्छी सलाह, कोशिश कीजिए।
I agree with you. You were not sounding very convincing when you said that. Huh?
नहीं, अंदर से मैं एकदम हूँ कन्विंस जो मैं कह रहा हूँ उसे लेके। बहुत शुक्रिया आपका भी, बहुत शुक्रिया संजॉय का,
Thank you thank you for having me ज़िंदगी में इतना हिंदी मैंने इकट्ठा नहीं बोला but it's good training for me thank you so much.
practice हो गई। बहुत शुक्रिया आप लोगों का इतने धैर्य से हमें सुना। आ, नए कानून हैं और जैसा शुरू में भी कह रहे थे, कानून यूँ भी थोड़ा सा जटिल होते हैं और जब तक किसी की मुठभेड़ नहीं होती कोई समझना नहीं चाहता, लेकिन एक जागरूक सजग नागरिक होने के नाते हमें कभी-कभी कोशिश करनी चाहिए कि कुछ बेसिक कानून कायदे समझने चाहिए। नए कानून आए हैं, नई चुनौतियां हैं, जिन्हें जूझना है वो जूझ रहे हैं, हमारी नज़र रहेगी। अगले गुरुवार फिर हाजिर होंगे। यदि यूट्यूब पे देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। बहुत शुक्रिया आपका।